भारतीय वायुसेना यानी Indian Air Force के तरफ से जो है बारहवीं पास कैंडिडेट्स के लिए अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। टेक्निकल ट्रेड होगा फ्रेंड्स, और ये जो वैकेंसी है ये vacancy air force station Ojhar के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जो है मांगे गए हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन जो इनवाइट किए गए हैं। इसमें कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है इसके बारे में मैं बताऊंगा, इसका इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है। सबसे बड़ी बात, इसमें कोई भी आपको एप्लीकेशन फी नहीं जमा करना है फॉर्म फिल करने के लिए, और आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी बताई गई है कि आपकी एज क्या होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपकी वेट और आपका यहाँ पे वेटेज वगैरह भी यहाँ पे बताया गया है। इसके अलावा एजुकेशन क्वालिफिकेशन, सैलरी क्या मिलेगी, कितना वैकेंसी है किस ट्रेड में, इंपॉर्टेंट डेट्स वगैरह सब चीज हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो काफी अच्छी वैकेंसी यहाँ पे निकल के आ रही है अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए। भारतीय वायुसेना में एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पे मिल सकती है अगर आप यहाँ पे ज्वाइन होते हैं तो। सबसे पहले हम जानते हैं इस नोटिफिकेशन को आप जो है कैसे डाउनलोड करेंगे। बहुत ही आसानी आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं आप, मैं बताता हूं आपको। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, गूगल ओपन करना है और सर्च करना है defence job portal dot com. इतना आप सर्च करेंगे तो आपके सामने जो है देखिए ये स्पेलिंग याद रखेंगे, defence job portal dot com Google में सर्च करेंगे तो आपके सामने वेबसाइट खुलेगी defence job portal dot com. इसको आपको ओपन करना है और इसका जो है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आने के बाद से airforce का सेक्शन मिलेगा। ये जो है बहुत ही अच्छी पोर्टल है फ्रेंड्स, अगर आप डिफेंस जॉब एस्पिरेंट हैं और आपको डिफेंस सेक्टर में जाना है, डिफेंस की वैकेंसी ढूंढ रहे हैं, तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। यहाँ पे आपको जो है इस मतलब पोर्टल को आपको हमेशा विजिट करना है। यहाँ पे आपको हर तरह की वैकेंसी मिल जाएगी, जैसे कि army, navy, airforce, other defence, state police, हर तरह की वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो आप यहाँ पे इसको जरूर विजिट करें रेगुलर बेसिस पे। काफी कमाल की वैकेंसी, जो भी लेटेस्ट अपडेट है आपको हमेशा यहाँ पे सबसे पहले मिल जाएगी। आप airforce पे आएंगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा Indian air force apprentice training recruitment 2022, इस पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है ये पोस्ट ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको शॉर्ट इंफॉर्मेशन मिल जाते हैं। 80 पोस्ट यहाँ पे रहने वाले हैं और यहाँ पे आपको जो है नोटिफिकेशन, इंपोर्टेंट ऑफिशियली नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पे क्लिक करेंगे तो बिल्कुल जो ओरिजिनल नोटिफिकेशन है बिना वाटर मार्क का आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। भारतीय वायुसेना के द्वारा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया, डीएवीपी की जो ऑफिशियली साइट होती है गवर्नमेंट, वहां पे वैकेंसी जो है पब्लिश किया गया है। और आप जो है apprenticeship India dot G O V dot in की वेबसाइट से भी आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और यहीं पे आपको जो है Apply Link भी मिल जाएगा, आप यहाँ पे Apply Link पे जाके जो है अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बता देता हूं अभी कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के बारे में मैं आपको जानकारी देता हूं और आप जो लगातार डिफेंस जॉब पोर्टल की वेबसाइट पे विजिट करके डिफेंस रिलेटेड जानकारी को ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया कि invites Indian citizen men and women.
to avail the opportunity to undergo apprenticeship training. यानी फ्रेंड्स अगर आप इंडिया के हैं, किसी भी राज्य से आप आते हैं, मेल हो या फीमेल हो, आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसका जो लास्ट डेट रहने वाला है 19 फरवरी 2022 इसका लास्ट डेट है। आप जो ऑनलाइन फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं 19 फरवरी के पहले पहले। और यहाँ पे बताया गया है कि ये जो अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग है इसका रिटन टेस्ट पहले होगा और यहाँ पे कोर्स जो स्टार्ट हो जाएंगे 1 अप्रैल 2022 को स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पे आपको जो है बोला गया है कि आपका जो सैलरी होगा स्टाइपन, वो आपको देखिए इस तरह से जो है आपको 7700 पर मंथ आपको गवर्नमेंट के तरफ थ्रू आपको स्टाइपन दिए जाएंगे। और यहाँ पे बोला गया payment of stipend apprenticeship part 2 section 3 sub section, मतलब जो गवर्नमेंट के जो रूल्स हैं अप्रेंटिसशिप को जो सैलरी होती है उसके हिसाब से आपको जो है उसी के गाइडलाइंस के जो आरडीटीए मुंबई है उसके गाइडलाइंस के अनुसार आपको यहाँ पे स्टाइपन सैलरी दिए जाएंगे। क्वालिफिकेशन बताया गया है कि अगर आपने जो है दसवीं क्लास क्वालिफाई किया है और आपने बारहवीं भी क्वालिफाई किया है, इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन भी क्वालिफाई किया है 50% मार्क्स के साथ, तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे। और आईटीआई सर्टिफिकेट भी आपको होनी चाहिए। यानी जो बंदा बारहवीं पास है 50% मार्क्स के साथ और आईटीआई कर रखा है 65% मार्क्स के साथ, तो यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करेगा। जिसमें कोर्स जो होंगे machinist, sheet metal, welder gas, electric machinist, carpenter, electrician, aircraft painter, general fitter. तो आप देख सकते हैं वैकेंसीज यहाँ पे अलग अलग ट्रेड वाइज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। A3TWT entry यहाँ पे कोर्स का नाम रखा गया है और इसका जो लास्ट डेट है वो 19 फरवरी है। 19 फरवरी के पहले आपको फॉर्म को फिल कर लेना है। रिटर्न एग्जाम 1 से लेकर 4 मार्च के बीच आपको हो जाएगी। और डिक्लेरेशन जो होगा लिस्ट का, मतलब किसका सिलेक्शन हुआ, वो 17 मार्च को हो जाएगी और 1 तारीख से जो है आपका ट्रेनिंग यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे। देखिए ये जो एक अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग होता है, परमानेंट वैकेंसी नहीं होती है। जब आप यहाँ पे ट्रेनिंग कर लेंगे airforce में तो आपको जो है वहां पे रखा भी जा सकता है, नहीं तो हटाया भी जा सकता है। अगर आप नहीं भी वहां पे रखे जाते हैं तो आपको एक सर्टिफिकेट दे दिया जाता है कि आपने जो है ट्रेनिंग लिया हुआ है, तो आगे जब भी कहीं वैकेंसी आएगी तो आपको जो ज्यादा प्रीफरेंस, ज्यादा वरीयता आपकी वैल्यू दी जाएगी कि आपने ऑलरेडी जो है ट्रेनिंग लिया हुआ है और आपको नॉलेज है काम करने का, तो आप जो है एक स्किल्ड वर्कर हो जाएंगे काम करने वाले और आप जो है कहीं भी आसानी से अच्छा खासा सैलरी पे लग सकते हैं अगर आप ये अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं तो। तो अगर आप फ्रेंड्स इस तरह की एलिजिबिलिटी को, क्वालिफिकेशन को फुलफिल करते हैं तो आप फॉर्म को अप्लाई जरूर करें। आपको यहाँ पे जो है नासिक जो है ना, नासिक airforce स्टेशन ओझर में, नासिक में है, वहीं पे आपको वैकेंसी जो है यहाँ पे आ, मतलब जो है आपको लगेगी, अप्रेंटिसशिप होगी और आप जो है वहीं पे जाके काम करेंगे। और जो भी यहाँ पे अप्रेंटिसशिप का जो एग्जाम होंगे उसका जो यहाँ पे ये नासिक में ही आपको होगा, जो कि airforce स्टेशन है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे बताई गई है। आयु के बारे में बताई गई है, इक्कीस से चौदह से इक्कीस वर्ष आपकी आयु है, जनरल से है तो ओबीसी चौदह से चौबीस, एससी एसटी चौदह से छब्बीस और बाकी इंप्लॉय अगर आप रह चुके हैं ऑलरेडी डॉटर या airforce सिविलियन डिफेंस के, तो आपको छूट मिलेगा। हाइट के बारे में बताया गया यहाँ पे हाइट मिनिमम और वेट कितना आपको होनी चाहिए, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं बताई गई है। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, अगर आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो जरूर अप्लाई करें। अब जानते हैं कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, तो यहाँ पे साफ साफ लिखा गया apprenticeship India dot G O V dot in की वेबसाइट पे जो है आप अप्लाई करेंगे तो ये इसकी वेबसाइट है। सबसे पहले क्या करेंगे फ्रेंड्स, आप जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है, कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना नाम, फादर नेम, रिलेशन यहाँ बताएंगे, फादर का नाम भरेंगे, मदर का, उसको से डेट ऑफ बर्थ, जेंडर यहाँ चूज करेंगे, mobile number, alternative mobile number देना चाहते दे दीजिएगा, email ID, confirm email ID, password और कंफर्म पासवर्ड, इसको टिक करके सबमिट करेंगे। सबमिट करते हैं आपको पासवर्ड बन जाता है। पासवर्ड बनते ही फ्रेंड्स आपको लॉगिन करना होता है। लॉगिन करने के लिए लॉगिन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना ईमेल आईडी, पासवर्ड, इस कैप्चा को टिक करके लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद से फ्रेंड्स आपको जो है पूरा अपना बायोडाटा अच्छे से फिल करना है, photo, signature, matric, inter, graduation की है तो ग्रेजुएशन का, नई ग्रेजुएशन की है तो आप जो आईटीआई की है आईटीआई का, सारी इंफॉर्मेशन को स्टेप बाय स्टेप जो है भरेंगे। भरने के बाद से फ्रेंड्स आपको अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करना है, मतलब अपना प्रोफाइल पूरा सेट करने के बाद से अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है सर्च करना होगा। यहाँ पे आपको सर्च कैसे करना होगा मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए कई सारी वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी, लेकिन आपको सर्च करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको जो है सर्च वो करना है, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको लोकेशन में नासिक लिखना है। नासिक लिखने के बाद यहाँ पे आपको जो है सर्च बाय क्लिक करना है Indian Air Force, इतना आप लिखेंगे Indian Air Force. यहाँ पे आपको जो है टिक करना है Indian Air Force. तो यहाँ पे आपको जो है इस तरह से नासिक Indian Air Force, तो आठ अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जैसे देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ है, देख रहे हैं ना। और ये आठों का आठों वैकेंसी आपको दिखाई देगी, जो कि नोटिफिकेशन में ये आठ तरह के जो है ट्रेड दिखाए गए हैं, वो आठों ट्रेड यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो आप जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं वहां जो है अप्लाई कर दे कर सकते हैं आप। पहले आपको रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन होना है, लॉगिन होने के बाद पूरा प्रोफाइल अपना सेट करना है, फिर आपको अपॉर्चुनिटी पे क्लिक करके यहाँ पे नासिक लिखना है, यहाँ पे आपको जो है Indian Air Force लिखना है। तो ये आठों के आठों अपॉर्चुनिटी आपको दिखाई देंगे और जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके सामने वाले ऑप्शन पे जाके अप्लाई करेंगे। यहाँ से आप डिटेल्स भी चेक कर सकते हैं, व्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए Indian air force central government, और यहाँ पे देख सकते हैं ओजहर यहाँ पे आ रहा है ऑप्शन, नासिक महाराष्ट्र कहाँ की वैकेंसीज है, तो सभी चीजें यहाँ पे आपको शो होगी। और यहाँ पे स्टाइपन भी देख सकते हैं सात हजार भी यहाँ पे शो कर रहा है। नंबर्स ऑफ ओपनिंग 26, मतलब जो 26 पोस्ट है। मैं आपको दिखाता हूँ मैकेनिकल फीटर की जो वैकेंसी है 26, यहाँ पे देखिए फीटर यहाँ पे देख रहे हैं 26। तो सेम यहाँ पे वैकेंसीज जो आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पे बोला गया एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में कि आपको ट्वेल्थ साइंस पास होनी चाहिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ कॉमर्स और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ ह्यूमैनिटी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स ये वैकेंसीज यहाँ पे जो है ऑलरेडी निकाली गई है। सारा चीज आपको मैंने बता दिया है और आपको अप्लाई करने का भी प्रोसेस मैंने बता दिया है। अगर आपको कोई भी डाउट्स है और समझ में नहीं आ रहा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो मैं अलग से सेपरेट वीडियो ला दूंगा कैसे आपको जो है इस वैकेंसी के लिए फॉर्म को अप्लाई करना है। बाकी सारा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जैसे कि मैंने आपको बताया defence job portal dot com search करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।